हेलो दोस्तों, हमारे चैनल में आप सभी का हार्दिक हार्दिक स्वागत है। तो दस पदों के लिए सात साल बाद आया रिजल्ट। देखिए, सात दस पद के लिए कितना दिन बाद, तो सात साल बाद रिजल्ट। देखिए कितना दिन इंतजार करवाता है jpsc. इसी तरह हुआ था आपका उपसमाहर्ता पद के लिए जो सत्रह साल बाद हुआ था और उसका रिजल्ट आया था, उपसमाहर्ता पद वाला, जिसका एक अगला साल, हाँ एक साल पहले उसका नियुक्ति हो गई। तो देखते हैं क्या है माजरा। तो नए हैं तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मैं सभी तरह का अपडेट लाता रहता हूं। तो उसी क्रम में देखिए jpsc का है, jpsc सिविल सेवा बैकलॉग का फाइनल रिजल्ट जारी हुआ। दस पदों के लिए सात साल बाद आया रिजल्ट। देखिए बीसी टू के अमित कुमार हुए टॉपर। नवंबर 2017 से चल रही थी प्रक्रिया। देखते हैं आगे क्या है। झारखंड लोक सेवा आयोग jpsc द्वारा लगभग सात साल के बाद दस पदों, पुलिस अधीक्षक के चार, जेल अधीक्षक के चार तथा नियोजन पदाधिकारी के दो पद पर नियुक्ति के लिए ली गई सिविल सेवा बैकलॉग परीक्षा का फाइनल रिजल्ट शुक्रवार को जारी कर दिया गया। बीसी टू के अमित कुमार टॉपर रहे। इसका चयन डीएसपी पद के पर हुआ। आयोग के 22 नवंबर 17 को नियुक्ति घोषणा की। 5 दिसंबर 17 से 19 जनवरी 2018 तक आवेदन मांगे गए थे। कुल सात हज़ार तीन सौ इकतालीस आवेदन आए, जिसमें तीन हज़ार अस्सी आवेदन पीटी के लिए स्वीकृत किए गए थे। 21 जनवरी 24 को रांची के छह केंद्रों पर पीटी का आयोजन किया गया। 12 अप्रैल 24 को रिजल्ट जारी किया गया। इसमें एक सौ चौवन अभ्यर्थी सफल घोषित किए गए। इनके लिए 7 जून से 9 जून 24 तक मुख्य परीक्षा का आयोजन किया गया। बाईस जून, बाईस जुलाई 2024 को रिजल्ट जारी किया। इसमें 30 अभ्यर्थी का इंटरव्यू के लिए चयनित किया गया। 29 जुलाई 2024 को इंटरव्यू का आयोजन किया गया। 2 अगस्त 24 को अभ्यर्थी और अध्यक्ष डॉक्टर मेरी नीलिमा केरकेट्टा के अध्यक्षता में आयोग के अन्य सदस्यों अधिकारियों ने बैठक कर रिजल्ट पर मुहर लगाया। चलिए, देर आए दुरुस्त आए, इतना दिन हो, बाद आता है। जिसका हो गया वो तो बहुत अच्छा, जिनका नहीं होगा तो उनके लिए तो और होता है कि चलो उनका भी क्लियर हो गया भाई, जिनका होना है हो गया। अब वो भी इंतजार नहीं करेंगे, सात साल इंतजार का अब दूसरा का वो तैयारी करेंगे। जिनका नहीं हुआ दूसरा में अब लग जाइए, और जिनका हो गया आप लोग योगदान कीजिए। जिन अभ्यर्थियों का अंतिम रूप से चयन हुआ, Amit Kumar DSP BC two, Mrityunjay Gop DSP BC two, Ramlakhan Barnwal DSP BC two, Biru Mehta DSP BC two, देखिए सब बीसी टू में, गोपाल चंद्र महतो जेल अधीक्षक बीसी वन, कौशिक कुमार जेल अधीक्षक बीसी टू, रसिका जमुदा नियोजन पदाधिकारी एसटी, नील प्रवीण कुल्लू जेल अधीक्षक एसटी, राहुल कुमार नियोजन पदाधिकारी एसटी तथा परमेश्वर भगत जेल अधिकारी एसटी शामिल हैं। चलिए इन लोग के लिए खूब खुशखबरी है और आखिरकार इन लोग का रिजल्ट हो गया। अब इन लोग योगदान करेंगे, झारखंड का सेवा करेंगे। और जय हिंद, जोहार झारखंड। नए हैं तो मेरा चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। नए नए अपडेट मैं लाते रहता हूँ।